हेलो नमस्कार, welcome to InculcateLearning. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे SCERT के बारे में, State Council of Educational Research and Training. NCERT की बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो SCERT जो है वो NCERT का काउंटर पार्ट है स्टेट लेवल पे। अब जो है इसकी ज़रूरत क्या पड़ी? सबसे पहली ज़रूरत तो यही कि वर्कलोड कम करने के लिए, कि NCERT के ऊपर पूरे देश के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का वर्कलोड रहेगा, तो एक काउंटर पार्ट होना चाहिए जो स्टेट लेवल पे काम करेगा। दूसरा जो है, इंडिया एक डेमोक्रेसी है, तो वहाँ पे डिसेंट्रलाइजेशन जो है पावर का वो बहुत ज़रूरी है। तो SCERT जो है वो एक सबसे अच्छा टूल है हम बोल सकते हैं, जो कि NCERT के पास जो है सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर नहीं हो पाया और डिसेंट्रलाइजेशन जो है हुआ पावर का, जिसकी वजह से SCERT बना। अब इसकी बात कहाँ से शुरू हुई थी? तो जो मिसेस अंजानी दयानंद हैं, जो कि जॉइंट सेक्रेटरी थी, 1973-79 के आसपास की बात है। ऑल्दो ये इस फील्ड में ऑलरेडी काम कर रही थी कि SCERT जो है होना चाहिए स्टेट लेवल पे, लेकिन 1979 की बात है, तो तब उन्होंने क्या किया था, जितने भी स्टेट सेक्रेटरीज हैं सभी स्टेट सेक्रेटरीज की जो है मीटिंग ली इन्होंने, और वहां पे इन्होंने बात की SCERT की कि वो होनी चाहिए। और SCERT बनेगा कैसे, तो उस टाइम पे स्टेट इंस्टीट्यूट्स ऑफ education और state institutes of science education, ये दो जो है दो तरह के इंस्टीट्यूट्स होते थे यूजुअली स्टेट्स में, तो इन दोनों के मर्जिंग से जो है क्या बनेगा, SCERT बनेगा। अब ऑब्वियस सी बात है कि SCERT जो है वो स्टेट वाइज होगा, तो स्टेट जो है उसको क्या करेंगे, लेजिस्लेट करेंगे या स्टेट बनाएंगे SCERT, ना कि पार्लियामेंट। तो अब हर एक स्टेट जो है वो अपने हिसाब से उसमें ऑब्जेक्टिव्स और चीजें डालेगा। दूसरा जो है स्टेट वाइज है, इसीलिए कब कहाँ कौन से स्टेट में जो है SCERT बना, ये फिर आपको स्टेट वाइज ध्यान रखना पड़ेगा। आपके स्टेट के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो अगर मैं हरियाणा की बात करूँ तो अप्रैल 1979 में जो है हरियाणा की SCERT बनी। अब जो है स्ट्रक्चर क्या होगा SCERT का, स्ट्रक्चर जो है अलग-अलग हो सकता है, थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन अगर हम ओवरऑल स्ट्रक्चर की बात करें, जनरल स्ट्रक्चर जो कि मोस्टली सब SCERT का होगा उसकी बात करें, तो हम क्या देखेंगे कि डिपार्टमेंट ऑफ करिकुलम डेवलपमेंट होगा उसमें, जिसमें और ऑब्वियस सी बात है कि स्टेट लेवल पे, और ये स्कूल education के लिए है, क्योंकि NCERT जो है वो नेशनल लेवल पे स्कूल education के लिए है और ये NCERT का ही काउंटर पार्ट है। फिर है department of training and extension मिलेगा, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशनल टेक्नोलॉजी, ये जो है मेजर हेडिंग्स हैं, मेजर पार्ट्स हैं। इसके बाद सब यूनिट्स जो है बनती रहेंगी, इनके अंडर और यूनिट्स जो है वो काम करती रहेंगी।
अगर हम ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है कि क्वालिटी इंप्रूवमेंट पे ये ध्यान देंगे। जहां भी कोई इंस्टीट्यूट की या काउंसिल की, कमीशन की हम बात करते हैं तो वहां पे क्या चीज़ हमें ध्यान रखनी चाहिए कि वो क्वालिटी इंप्रूवमेंट की बात तो बाय डिफॉल्ट करेंगे ही। उसके बाद करिकुलम डेवलपमेंट में जो है इनका रोल होगा कि ये करिकुलम को डेवलप करेंगे जो है स्कूल लेवल पे। इवेल्युएशन, मॉनिटरिंग, डेवलपमेंट और इवेल्युएशन करेंगे ये किसका, education में जो प्रोग्राम्स या पॉलिसीज होती हैं उनका। यानी कि पहले ये मॉनिटर करेंगे, अगर कुछ कमियां हैं तो ये डेवलपमेंट पे काम करेंगे, then ये अगेन इवेल्युएट करेंगे कि और क्या कमी हो, रह सक रह गई है या और क्या जो है इम्प्रूवमेंट इसमें हो सकती है। करियर गाइडेंस एंड काउंसलिंग जो है स्कूल लेवल पे ये प्रोवाइड करते हैं कि भाई बच्चे को आगे चल के क्या बनना है और क्या क्या उसके पास ऑप्शंस होते हैं, तो ये काउंसलिंग जो है ये भी स्कूल्स में टाइम टू टाइम करवाएंगे। फिर है formulation and implementation. Implementation of what? Implementation और फॉर्मुलेशन होगा पॉलिसीज का या जो प्रोग्राम्स हैं education के फील्ड में उनका। उसके बाद अगर हम बात करें तो क्या क्या सपोर्ट जो है ये स्टेट को देता है SCERT, यानी कि SCERT क्या क्या ऐसे काम करता है जो स्टेट लेवल पे education के डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं। पहला है इन सर्विस टीचर ट्रेनिंग। जैसे हम बात करते हैं डाइट की, तो डाइट जो है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इंस्टीट्यूट होते हैं जो कि SCERT के अंडर काम करेंगे और जो प्रोग्राम्स और पॉलिसीज हैं उनकी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इंप्लीमेंटेशन में हेल्प करेंगे। तो यहाँ पे क्या होती है, इन सर्विस टीचर ट्रेनिंग होती है कि आप सर्विस में रहते हुए टीचर की जो है क्वालिटी को एनहेंस और उसकी नॉलेज को इम्प्रूव करने के लिए जो है in service, within the service आप टीचर को ट्रेन कर रहे हैं। फिर है in service training of supervisory officers, जो भी ब्लॉक लेवल पे ऑफिसर्स होंगे उनको जो है उनके भी क्या करेंगे, ट्रेनिंग के फील्ड में ये काम करेंगे। एक्सटेंशन सर्विसेज प्लस कोऑर्डिनेट करेंगे उन एक्सटेंशन सर्विसेज को, तो ये भी जो है इनका एक मेजर रोल रहता है। दूसरा है ये स्टडीज और जो है इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट करते हैं, किस फील्ड में, स्कूल लेवल के फील्ड में। तो हम जितनी भी बात कर रहे हैं ये स्कूल education की बात हो रही है, तो ये स्टडीज और इन्वेस्टिगेशन करेंगे ताकि इनको पता चल सके कि प्रॉब्लम्स क्या क्या है और कहाँ कहाँ पे इंप्रूवमेंट का स्कोप है। प्रोग्राम्स फॉर प्रोफेशनल डेवलपमेंट्स कि क्या क्या डेवलपमेंट और हो सकती है प्रोफेशनल लेवल पे, क्योंकि टीचिंग को भी हम एक प्रोफेशनल डिग्री ही मानते हैं, क्योंकि आप टीचर तभी बनते हैं जब आप B.Ed करते हैं स्कूल लेवल पे, तो जो B.Ed है वो प्रोफेशनल डिग्री में मानी जाती है और जो प्रोफेशनल डिग्रीज होती हैं वो यूजुअली जो है डिस्टेंस से नहीं की जा सकती अगर आप किसी सर्विस में नहीं हैं। अगर आप सर्विस में हैं ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्विस में, तब आप जो है डिस्टेंस से इसको कर सकते हैं।
फिर है प्रिपेयरिंग एंड प्रिस्क्राइबिंग, किसका क्या चीज़ प्रिपेयर करेंगे ये, करिकुलम, टेक्स्ट बुक और इंस्ट्रक्शनल मटेरियल। जैसे हम एनसीईआरटी पढ़ते थे तो एनसीईआरटी की बुक्स होती हैं, लेकिन बहुत सारे स्टेट ऐसे भी हैं जहाँ पे स्टेट की बुक्स अलग से होती हैं, तो वो कौन प्रिपेयर करेगा और वो कौन प्रिस्क्राइब करेगा, SCERT. जैसे राजस्थान बोर्ड है तो उनकी अलग से राजस्थान बोर्ड की बुक्स हैं, वो एनसीईआरटी की बुक्स मतलब उन्हीं के नॉर्म्स पे बनी होती है कि उन्हीं से जो मटेरियल जो है क्लैश कर रहा होता है, लेकिन वो अलग से जो है राजस्थान बोर्ड जो है उसको क्या करता है, प्रिस्क्राइब करता है और प्रिपेयर करता है। तो ऐसे अलग स्टेट लेवल पे जो है स्टेट, क्योंकि education कॉन्करेंट लिस्ट में है तो इट्स नॉट नेसेसरी कि आपको जो है एनसीईआरटी की बुक्स ही जो है लगवानी है स्कूल्स में, आप SCERT द्वारा प्रिस्क्राइब की हुई स्टेट बोर्ड की हुई बुक्स लगवा सकते हैं। फिर आता है प्रोग्राम्स, education से रिलेटेड जितने भी प्रोग्राम्स होंगे उनको ये कोऑर्डिनेट करते हैं। दूसरा, अगर स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी प्रोजेक्ट देती है, मान लीजिए एनसीईआरटी कोई प्रोजेक्ट दे रही है कि स्टेट लेवल पे इंप्लीमेंट करना है तो भी ये कर सकते हैं। स्टेट गवर्नमेंट अगर किसी चीज़ में एडवाइस मांगती है या कोई प्रोजेक्ट इनको ट्रस्ट करके देती है तो वो प्रोजेक्ट भी ये कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए इनको क्या बोला जाता है, एजेंट ऑफ चेंज बोला जाता है in the field of school education. तो ये था SCERT के बारे में। SCERT के बारे में कहाँ से बना वो चीज़ हमने देखी, स्टेट वाइज होते हैं, डाइट जो है वो इन्हीं के अंडर आते हैं, प्लस इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और ये क्या क्या काम करते हैं स्कूल लेवल पे, वो सब चीज़ें हमने देखी। तो this was all about SCERT। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए InculcateLearning को। Thank you so much for watching.